Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet number 76 subject maths class ninth हमारी डे ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वर्कशीट में surface area of cube cube and cuboid में हमने जो रिकॉग्नाइज किया करना सीख लिया था क्यूबॉइड कैसा दिखता है, क्यूब कैसा दिखता है। तो अभी पता है जो आउटर सरफेस है क्यूबॉइड का वो किससे बना होता है, सिक्स रेक्टेंगल के शेप्स होते हैं जो उसकी सिक्स फेजेस पे जचे होते हैं। तो सपोज मान लो जो क्यूबॉइड उसकी लेंथ एल है, ब्रिटिश की ब्रेड्थ बी है और हाइट की हाइट की जो मतलब रिप्रेजेंट करते हैं एच से करते हैं। तो हम देखेंगे S one, S two, S three, S four and S five and S six. ठीक है, यहाँ पे देखो एस वन, ठीक है, एस टू नीचे जो है बैकग्राउंड में पर्पल आपको दिख रहा है S two, S three, S four, S five, S six. तो कितने आपके पास यहाँ पे है सिक्स फ्लिप्स हुए। ठीक है, तो these rectangular faces of cuboid in the figure. तो ये क्या है, जो क्यूबॉइड है रेक्टेंगल इसमें फिगर में इसकी फेसेस हैं। ठीक है, so the sir total surface area of the whole cuboid is, अगर इसका टोटल सरफेस एरिया निकालना पड़े तो क्या होगा, sum of zeros of this area six rectangular faces. तो इन सब का सम हो जाएगा इक्वल। तो सम मतलब जो सिक्स सरफेसेस है उनका सम क्या होगा, सबका sum two into L B. ठीक है, क्या होगा मतलब सिक्स से नहीं है तो दो दो ने मिलके अगर हमने हम करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा two into length into breadth, जो कि किसके इक्वल हो जाएगा, टू सब में से कॉमन आ जाएगा L B B H H L, जो कि फॉर्मूला किसका है हमारा टोटल सरफेस एरिया है क्यूबॉइड का। तो अगर जो टॉप और बॉटम है, जो टॉप और बॉटम है हमारे पास आ, उनको हटा दें तो जो सम एरिया का फोर फेसेस का वो कितना हो जाएगा। ठीक है, तो उसको हटा देंगे तो लेटरल सरफेस एरिया क्या होगा क्यूबॉइड का, चार लेंगे यहाँ पे, छः की बजाय कितने लेंगे, चार बजेंगे क्योंकि लेंगे क्योंकि ऊपर और नीचे वाला हमने लिया ही नहीं है। ठीक है, सो वैल्यूज़ यहाँ पे पुट करेंगे two into B H plus H L या फिर two of H into L plus breadth. ठीक है, नेक्स्ट है, सो इस पे बेस्ड एक न्यूमेरिकल है। देखो अगर आपको लेंथ ब्रेड्थ हाइट दी हुई है रूम की फाइव फोर थ्री रिस्पेक्टिवली, ठीक है, लेंथ ब्रेड्थ हाइट दी, टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला भी हमने पढ़ा था, क्या होता है, twice of length into breadth, breadth into height और हाइट इंटू लेंथ। बस इसके अंदर एल बी एच की वैल्यू पुट कर दो यहाँ से। ठीक है, तो एल बी एच की वैल्यूज पुट करी तो मेरे पास कितना आया टोटल सरफेस एरिया आया रूम का 94 मीटर स्क्वायर। ठीक है ना, ये क्या थी लेंथ ब्रेड्थ और हाइट हमने लेके चली, 94 मीटर स्क्वायर आया। उसके बाद पूछा find the cost of white washing the walls of room and ceiling at the rate of 7.50 per metre square. White wash कराना है दीवारों पर रूम के और सीलिंग पे भी, छत पे भी, फ्लोर पे नहीं होगा। ठीक है ना, तो पांच आपके पास यहाँ पे सरफेसेस हैं, रेट दिया हुआ है वहाँ पे पर मीटर स्क्वायर का 7.50। ठीक है, तो सबसे पहले ये क्या होता है, अगर आपके पास टॉप और बॉटम दोनों ना हो, यहाँ पे आपने पढ़ा था लेटरल सरफेस एरिया, चारों दीवारी का सिर्फ आपका सरफेस एरिया है तो वो ये होता है। प्लस में हमने जो टॉप है उसको हमने काउंट किया तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ हमने इसके साथ ऐड कर दी, क्योंकि ऊपर जो छत है वो भी क्या एक रेक्टेंगल है जिसमें एक लेंथ और ब्रेड्थ है। तो बस अब यहाँ पे वैल्यूज़ पुट कर दी एल बी एच की। वैल्यूज़ पुट करने के बाद मेरा आंसर आया सेवेंटी फोर मीटर स्क्वायर, ठीक है। सो जो एरिया है फोर वॉल्स का और रूम का और सीलिंग का वो कितना है, सेवेंटी फोर मीटर स्क्वायर है। अब रेट क्या पूछा, व्हाइट वॉश कराना है, सेवन पॉइंट फिफ्टी रेट है, तो सेवेंटी फोर को सेवन पॉइंट फिफ्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, फाइव हंड्रेड फिफ्टी फाइव, ठीक है। ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट है क्यूब। सो अब इसी तरीके से सिमिलरली हम क्यूब के भी सारे फेसेस को अगर हम काउंट करके देखिए, लेंथ ब्रेड्थ हाइट तो सारी सेम होती है, तो इसमें भी वही होता है। देखो क्यूब क्या होता है, क्यूबॉइड ही होता है जिसकी लेंथ ब्रेड्थ हाइट बराबर होती है, बस ये फ़र्क होता है। तो अगर एच ए क्यूब की एक साइड हम ए लेकर चल रहे हैं तो, तो टोटल सरफेस एरिया क्या होगा क्यूब का, two into length into breadth में दोनों में ए आ जाएगा, ठीक है। ब्रेड्थ इंटू हाइट और हाइट इंटू लेंथ सब में ए वैल्यू आ जाएगी, तो कितना हो जाएगा, सिक्स ए स्क्वायर आपका टोटल बनता है। तो टोटल सरफेस एरिया कितना होगा, सिक्स ए स्क्वायर। तो अगर हम टॉप और बॉटम को छोड़ दें तो चार फेसेस जो हमारे होंगे क्यूब के, उसको हम क्या बोलेंगे, लेटरल सरफेस एरिया बोलेंगे क्यूब का, जो कि कितना होगा, ट्वाइस ऑफ दो दो सिर्फ लेकर चलेंगे हम यहाँ पे, ठीक है ना। ऊपर वाले हमें माइनस करने होते हैं, हमने सामने वाले लेकर चलेंगे, ठीक है। तो A square plus A square कितना हो जाएगा यहाँ पे, फोर ए स्क्वायर क्या है हमारे पास, लेटरल सरफेस एरिया है क्यूब का। Now moving to our questions, यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, find the total surface area and lateral surface area of cubical water tank with each outer edge as 1.5 metre long. आपको टोटल एरिया और लेटरल सरफेस एरिया निकालना है क्यूबिकल वाटर टैंक का, जिसमें जो आउटर एज है वो 1.5 मीटर लॉन्ग दी हुई है। अगर उसकी आउटर साइड्स हैं वो स्क्वायर टाइल से कवर की गई हैं जो 25 सेंटीमीटर की हैं, तो कितनी सर ये टाइल्स लगेंगी। तो देखो तो टोटल सरफेस एरिया है वाटर टैंक का वो कितना होगा, सिक्स ए स्क्वायर होगा, और ए क्या है हमारे पास दी हुई है एज 1.5 है, तो 1.5 का स्क्वायर आ जाएगा, कितना आ जाएगा, 13.5 मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये टोटल सरफेस सरफेस एरिया है। Now lateral surface area पूछा जाए अगर, लेटरल सरफेस एरिया हम फाइंड आउट करेंगे यहाँ पे, तो फोर ए स्क्वायर होता है, तो फोर ए स्क्वायर, ए क्या है वन पॉइंट फाइव है, ए का स्क्वायर, तो नाइन मीटर स्क्वायर आया। तो मीटर स्क्वायर इसको सेंटीमीटर में चेंज करें क्योंकि ये यहाँ पे ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है, तो कितना आ जाएगा हमारे पास, नाइन्टी थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। So area of one one tile, एक टाइल का जो एरिया है वो कितना होगा, ट्वेंटी फाइव, इतने ट्वेंटी फाइव साइड्स क्या है, ट्वेंटी फाइव है, तो twenty five into twenty five six twenty five है। तो जो नंबर ऑफ टाइल्स कितनी लगेंगी, जो चारों दीवारों पे लेटरल सरफेस एरिया अपॉन में कवर्ड एरिया, ठीक है ना। सो, कितना आ जाएगा, ninety thousand divided by six twenty five, one forty four total tiles होंगी, ठीक है। नेक्स्ट है आपके क्वेश्चंस।
सो, जो आपके पास क्या दिया हुआ है क्यूबिकल बॉक्स है उसकी एज दी हुई है टेन सेंटीमीटर क्यूब की शेप में है ठीक है और क्यूबिकल एक क्यूबॉइडल बॉक्स है जिसकी आपको लेंथ ब्रेड्थ और हाइट तीनों चीज़ें दी हुई हैं। तो फर्स्ट आपको क्या करना है पहले पार्ट में आपको करना है which box has greater lateral surface area and by how much किसका लेटरल सरफेस ज़्यादा है। दूसरे में आपको बताना है किसका टोटल सरफेस एरिया कम है और कितना है ठीक है। तो देखो question number first A part में हमें क्या बताना था कि लेटरल सरफेस एरिया किसका ज़्यादा है यही बताना था। तो कैसे करेंगे lateral surface area cubical box का क्या होगा फोर ए स्क्वायर होएगा। ए क्या है आपको टेन दिया हुआ है टेन का स्क्वायर हंड्रेड होता है four into ten hundred four hundred centimetre square. अब lateral surface area cuboidal box का क्या होता है two into height into length plus breadth. तो वैल्यूज पुट करेंगे लेंथ ब्रेड्थ और हाइट की तीनों की तो वैल्यूज आएगा थ्री सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर। तो जो क्यूबिकल बॉक्स है उसका ग्रेटर सरफेस एरिया होता है फोर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर का ठीक है ना। सो, होगा यहाँ पे क्यों होगा क्योंकि देखो फोर हंड्रेड में से थ्री सिक्सटी माइनस करो फोर्टी ज़्यादा है तो क्यूबिकल बॉक्स का क्या है चालीस ज़्यादा है ठीक है। ये हो गया ए पार्ट। अगले पार्ट में पूछा था टोटल सरफेस एरिया हमें कंसिडर करना है ठीक है ना दोनों का। तो टोटल सरफेस एरिया क्या होता है क्यूबिकल बॉक्स का सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा ए टेन है तो सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। और टोटल सरफेस क्या हो जाएगा क्यूबॉइडल बॉक्स का टू इंटू ये फॉर्मूला होता है length into breadth breadth into height height into length. तो वैल्यूज पुट करेंगे सिर्फ एल बी एच की तो आंसर आएगा सिक्स हंड्रेड टेन। तो किसका स्मॉल है किसका ज़्यादा है क्यूबॉइडल का ज़्यादा है क्यूबिकल का स्मॉल है। तो जो क्यूबिकल बॉक्स है उसका स्मॉलर पूछा गया है क्वेश्चन में स्मॉलर टोटल सरफेस एरिया होगा कितना स्मॉलर होगा तो छः सौ दस में से छः सौ माइनस कर दो दस सेंटीमीटर स्क्वायर ठीक है ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर। सो ये हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर वन का ए पार्ट और बी पार्ट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन टू में है कि जो लेंथ ब्रेड्थ और हाइट है रूम की वो आपको गिवन है सिक्स फाइव फोर रिस्पेक्टिवली। तो फर्स्ट आपको क्वेश्चन में क्या करना है टोटल सरफेस एरिया निकालना है रूम का। पहला टोटल सरफेस एरिया पता है क्यूबॉइड का क्या होता है रूम को क्यूबॉइड की शेप में लेके चलते हैं two into length into breadth plus में ब्रेड्थ इंटू हाइट प्लस में हाइट इंटू लेंथ ठीक है। दूसरा आपको कॉस्ट निकालनी है वाइट वॉशिंग की वॉल्स पे जिसमें आपको रेट दिया हुआ है आपकी बार फाइव पर मीटर स्क्वायर। तो देखो question number two so first part में आपको क्या करना है टोटल सरफेस एरिया निकालना है रूम का। तो लेंथ ब्रेड्थ हाइट आपको गिवन है टोटल सरफेस एरिया रूम का क्या होगा बस फॉर्मूला में वैल्यू पुट कर दो two into length into breadth breadth into height height into length. तो लेंथ ब्रेड्थ ठीक है सिक्स इंटू फाइव इस तरीके से हमने सारी वैल्यूज पुट कर दी तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा one forty eight metre square आ जाएगा ठीक है। तो ये टोटल सरफेस एरिया है रूम का। उसके बाद भी आगे क्वेश्चन पूछा हुआ है टोटल सरफेस एरिया के बाद कि जो सरफेस एरिया है वॉल्स को और सीलिंग का वो हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा क्योंकि वाइट वॉशिंग निकालनी है ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास ये लेटरल सरफेस एरिया प्लस में एक ऐड कर लिया हमने आ, आ, उसके लिए टॉप के लिए ठीक है ना छत के लिए। तो यहाँ पे एल बी एच की सबकी वैल्यूज़ हम रखेंगे। वैल्यूज़ रखने पे जो हमारा आंसर आएगा सॉल्व करने पे वो आ जाएगा one hundred eighteen metre square. So ये वैल्यू आ गई हमारे पास। अब कॉस्ट ऑफ वाइट वॉशिंग निकालनी है। सो वाइट वॉशिंग के लिए कितना होगा जो ये वन हंड्रेड एटीन है उसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे कितना हो जाएगा फाइव नाइन्टी आ जाएगा। तो टोटल कॉस्ट कितनी लगी हमारे पास फाइव नाइन्टी लगी ठीक है।
ये हो गया आपका बी पार्ट। तो ये दो क्वेश्चन है जबकि worksheet में गिवन थे। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.